जहीं दोस्तो दोस्तो आरेमी के लिए और एक नोटिफिकेशन आ गई है मेरे पास और उस नोटिफिकेशन में आपको दिखाने वाला हूँ पुरा सबुत के साथ कि आपका जो रिमेडिकल है वो 14 सप्टेमबर से शुरू हो रहा है मतलब सप्टेमबर के सेकंड विक से शुर आने वाला हूँ बहुत चारे बाई मैंने पहले वीडियो अपलोड की थी जब नोटिफिकेशन आये थी आरेमी के लिए तो बहुत चारे बाई उन्हें कमेंट करके बला कि यार वाई तू जूट बोल रहा है इसे क्यों कर रहा है हमारे साथ हम पहले से परिशान है नियुब्यवगेशन आपके सामने हैं तो 19 मार्च 2020 के रfelt का रमी शेडूल कर जेडूल पाइद बनेक हां अब कोविड नहीं तो 19 मार्च 2020 को हमारा र्मेडिकल पोश्प folded नम उता ह्पना फोगया था नहीं पको पताता कि मार्च के 24 तारिक से आपका रिमेडी का शुरू होने वाला था अभी तो वो खतम भी हो जाता और अमारा परती प्रोसेस भी खतम हो चुका हो था अगर COVID-19 नहीं आता लेकिन अभी क्या हालात किसी के हाथ में नहीं है ना आपके ना मेरे तो देखे उसके रिकार्डिंग य आई है नीचे आपको SSB Constable GD 2018 का यह पूरा नाम देखने के लिए मिल जाता और डेट जो है 27 आट 2020 को यह नटिफिकेशन जारी हुआ है लेकिन यह है फैक्स नोटिफिकेशन ठीक यह अभी होपिशल वबसेट पर नहीं आया है और यह प्रोसेजर दो है टेंटिटिव पर यह पर यह पर एकदम साफ साफ बोलाए कि आपका जो सेकर्ड वीक से है जो री मेडिकल शुरू हो रहा है सप्टेंबर के यह पर बोलाए वीच अडर प्रोसेस मतलब इसका जो प्रोसेस है वह जल से जल शुरू कर दिया जाएगा एड्मिट कार्ड और लोकेशन फोर के लिए जो प्रोसेसरी वह आगे हम जल से जल शुरू कर देंगे बगरा बगरा ठीक है निचे आपको देखने के मिल जाता है कि जो के टेगरी ए और बी के लिए जो है पेस हॉस्पिटल आइटीवीप दिगरी कैम्प का यह पर एड्रेस दिया गए तो मेरे अधी सेंटर मिलेगा हर किसी को ठीक है ऐसा मुझे लगता है लेकिन उसमें के चेंजिस वगरा हुए तो आप मुझे बता देना ठीक है नीचे जो है आपका कैटेगरी स्थी वालों के लिए जो है 32 बीन आइटीपी कानपूर सेंटर है 33 बीन आइटीपी गोहाटी सेंटर ह लाची 50 बीन आइटीपी पंचकुला ठीक है इस नीचे जो है आइटीपी शिवपूरी और आइटीपी सिमदवार और इसके बाद है जो आर्टीसी तमेलनाडू ठीक है यह सारे कैंप्स जो दे दीए गया है और नीचे जो है फाइनल शेडूल ऑफ आर्मी सेंटर वाइज नंबर ऑफ कैंडिडेट टू बी अपरेड इन आर्मी एंड सेंटर वाइज नंबर और आर्मी बोर्ड टू बी डिटेल विल बी इंफार्ड ओन तो नीचे जो है सारी जानकरी दी गई कि जल से जल इस पर कारवाई की जाएगी यह वो ठीक है नीचे का हमारा ज्यादा कुछ काम का नहीं है लेगन जो काम की चीज थी वो हमारे लिए उपर ही थी ठीक है तो यहां पर बोला गया है कि आपका जो है सेकंड वीक ओफ आप सबके लिए बेस्ट अफ लग और जितने भी हमारे भाई है उन सबको बेस्ट अफ लग तो जिन भाईयों को भी अभी तक इन नौटिफिकेशन पर बहुत ही जल आपको देखने के लिए मिल जाएगा और इसमें जो है आपके सारी डेट्स वगारा बताई गई है ठीक कि कि जैसे जितने भी बिहार के केंडियेट थे जिनका यहां पर रिमेडिकल हुआ था इन सारे कैंप्स का मेडिकल जो है कंप्लेट यहां पर करवाने वाले है ठीक है यहां पर करवाने वाले है जो इन सेंटर पर ठीक है और यह जितने भी उत्तर परदेश में केंडियेट थे उनका medical इन सारे centers पे हुआ था ठीक इन सारे centers पे अब यह उनका RME जो है इस center पे होने वाला है तो यह आप भी इस notification को थोड़ा ठीक से पढ़ोगे तो आपको ही पता चल जाएगा कि आप करी medical कहा होने वाला है ठीक इस notification को भी ठीक से पढ़िएगा यहापे जो है आपके पूरा A, B, total candidates, male यहापे A, B, female पूरे total candidates यहाँ और grand total candidates पूरे यहाँ पे दिये गए लेकिन मुझे एक डाउट है इस notification पर इस notification में सिर्फ 1846 candidates के ही नाम है तो मुझे इसा लगता है कि यह notification आधा दूरा है इसमें सिर्फ और सिर्फ जो dates है तो दोस्तों इसमें जो dates है वो dates candidates ही बराबर है सिर्फ ठीक है और यह centers के टोटल वगरा जो दिया है वही बराबर है बाकि जो है यह candidates मतलब हमारे हमें को तो पता चला था कि medical जो है इससे बुड़ी बात क्या हो सकती है ठीक है तो जो है अच्छा है हमें पता तो चल गया है कि हमारा री मेडिकल कब शूरू हो रहा है कब कतम हो रहा है लेकिन जो नोटिफिकेशन यह मुझे आधा दूरा लगता है ठीक है इसमें पूरी जानकारी नहीं दी गई है क्योंकि 42,000 लोगों का री मेडिकल करवाना है और यहां पे सिर्फ 11,000 लोगों का ही नाम है तो आप से एर पिप के वेब साइट को हरो विजिट करते रही है कि आपको पता चल जाएगा ठीक है एडमिट कर के बारे में और नोटिफिकेशन के बारे में जैसी को जानकारी मिलती है मै आपको आपको नए और फ्रेश डो के साथ अपता के लिए दन्याओत जहीन चे बारत झाल जो, झाल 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 झाल